आँखें, दुनिया देखने के लिए आपका ज़रों का। ज्यादातर लोग अपने आसपास की दुनिया देखने और समझने के लिए अपनी आखों पर भरोसा करते हैं। ठीक हमारे जगने से लेकर हमारे सोने तक सारा दिन हम अपने स्मार्टफोन्स, टाबलेट्स, कम्प्यूटर्स, डिजिटल डिवाइसे और यकीनन टीवी पर बिजी होते हैं। जिससे आप खुद को डिजिटल आई स्ट्रेन के खत्रे में डाल सकते हैं। इसे डिजिटल आई सिंड्रोम भी कहा जाता है। ये एक ऐसी समस्या है जो बार-बार होती है यहां तक की बच्चों में भी। एक औसत व्यक्ती एक मिनट में बारे बार याने की एक दिन में लगभग 10,000 बार पलकें जपकाता है। वहीं जब व्यक्ती लंबा समय डिजिटल डिवाइसिस पर कॉंसेंट्रेट करते हुए बिताता है, तो पलकें जपकने की संख्या औसतन 66 प्रतिशत तक कम हो सकती है। लक्षणों में सूखी लाल और जलन भरी आँखें, ठकान, आँखों में खिचाव, दुंदला दिखाई देना, देखने में समस्या और सिरदर्द शामिल हो सकता है। आपकी आँखें आपकी सेहत का एक खास हिस्सा होती हैं, और सेहतमद आदतों का पालन उन रोगों और स्थितियों के ख्षेतरों को कम कर सकती हैं, जो आँखों या दृष्टी में समस्याओं का कारण बन सकती हैं। जबकी शरीर की अच्छी सेहत को बनाए रखने में हम कितना ख्याल रखते हैं, वहीं आँखों की देखरेक पर बहुत कम ध्यान देते हैं, जब तक की आँखों में कोई नुकसान नहीं हो जाता या हमारी दृष्टी प्रभावित नहीं हो जाती। इसलिए नाच्रम और आई केर के साथ अपनी आँखों को दीजिए वो देखभाल जो उन्हें मिलनी चाहिए, जिसकी वो हगदार हैं। आँखों को और डिजिटल युग में नजर को सुरक्षित रखता है। आँखों की धकान, आँखों में खिचाव, अपर्याप्त पोशन, प्रदूशन और चमकदार रोशनी में उप्योगी होता है। और मस्किलर डिजनरेशन के खतरे को कम करता है। ये आँखों की धकान, आँखों की जलन और खिचाव के उप्योग में मददगार है। विविताकी, ये आँखों से जुड़ी समस्याओं में बेहद उप्योगी है। इसमें आवश्यक विटामिन्स, मिनरल्स और प्रोटीन होते हैं जो आँखों के समग्र पोशन में मदद करते हैं। हरिताकी, इसका उप्योग आँखों की रौशनी में सुधार के साथ साथ, आँखों की हर तरह की स्तितियों के इलाज में किया जाता है। आयूरवेद में इसे जड़ी बूटियों का राजा भी कहा जाता है। ब्रिंग राज आखों की शक्ती और समग्र दृष्टी को बढ़ाता है और आखों के कई विकारों में उप्योगी होता है। मुरिंगा इसमें ओमेगा-3 fatty acids और असाधरन मातरा में antioxidant होता है जो आखों को सुरक्षात्मक लाब देता है। ये सेहत्मन दाखों के साथ ही स्पष्ट रूप से देखने में सहायक होता है। इसका उप्योग व्यापक तोर पर vascular permeability और capillary fragility या कहें सहवानिय परगम्यता और कोशिका की नाजुकता को कम करते हुए रात को देखने की क्षमता बढ़ाने या कम रोश्णी में होने वाली दृष्टी बाधा में सुधार के लिए किया जाता है। ये रक्त प्रवा के सुधार में मदद करता है, खास तोर पर आखों की रक्तवाईकाओं में। लूटियन एक शक्तिशाली आंटि आक्सिरिंट है जो आखों द्वारा ब्लू लाइट याने नीली रोश्णी के अवशोशन में मदद करता है। जीजान्थिन आख के रेटिना को प्रकाश से होने वाले नुकसान से सुरक्षत रखता है। लूटियन के साथ ये आख के मैक्यूला की रक्षा करता है जो की द्रिश्य गतिविधी के लिए आवश्चक शेत्र है। करक्यूमिन आखों से संबंधित कई तरह के रोगों जैसे ग्लॉकोमा, उम्र से जुड़े मैक्यूलर डीजनरेशन, अलर्जी से होने वाले कंजंक्टिवाइटिस और ड्राय आई सिंड्रोम में उप्योगी होता है। ये रेटिना कोशिकाओं के नुकसान को कम करने में मदद कर सकता है। ये netsurfnetwork.com पर log in करें